विंटर के मौसम में डिनर के बाद हमें कुछ न कुछ मीठा खाने का मन करता है। ऐसे में हमें याद आती है गुड़ की चिक्की की, क्योंकि गुड़ की चिक्की हेल्दी होती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निधि, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरी चैनल में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ winter special super tasty crispy and crunchy moongfali ki chikki की रेसिपी। मूंगफली की चिक्की बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे मूंगफली और गुड़ को। मूंगफली यहाँ पे मैंने कच्ची वाली ली है और वन बाउल लिया है और वन बाउल गुड़ को लिया है। जितनी हमने मूंगफली ली है इतना ही हमें यहाँ पे गुड़ को लेना है। दोनों का मेजरमेंट सेम होना चाहिए। हमने यहाँ पे एक पैन लिया है और पैन के अंदर अभी हम मूंगफली को डालेंगे। मूंगफली को हमें ड्राई रोस्ट करना है। गैस की फ्लेम हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे इसे चलाते हुए हमें भूनना है। अगर आपने गलती से हाई फ्लेम पे इसे भून लिया तो बाहर से तो लाल हो जाएगी पर अंदर से वो कच्ची रहेगी और कच्ची मूंगफली की चिक्की टेस्ट में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। ये बात का आपको ध्यान रखना है। मूंगफली अच्छे से भून जाएगी तो फटने लगेगी और ऊपर का छिलका निकल जाएगा, तो समझना है कि मूंगफली हमारी रोस्ट हो चुकी है। इसे मुझे भूनते हुए पाँच से छः मिनट हो चुकी है और मूंगफली बहुत ही अच्छे से भून चुकी है। अभी हम गैस ऑफ करेंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। मूंगफली ठंडी हो जाने के बाद हम इसके ऊपर के छिलके को हटा लेंगे। मूंगफली के ऊपर से छिलका हटाने के बाद हमें मूंगफली के दो पार्ट्स करने हैं। आप इसे कटोरी से कूट के भी मूंगफली के दो पार्ट कर सकते हो। इस तरह से मैंने मूंगफली के दो पार्ट्स करके तैयार कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है और पैन के अंदर वन टेबलस्पून जितना हम घी को डालेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर गुड़ को डालेंगे। गुड़ यहाँ पे मैंने नाइफ से बारीक चॉप कर लिया है। गुड़ को आप चॉप करके लेंगे तो इसे मेल्ट करने में बहुत ही आसानी होगी, इसीलिए हमने यहाँ पे चॉप करके लिया है। यहाँ पे मैंने देसी गुड़ का यूज़ किया है। अभी हम गैस की फ्लेम को कर देंगे लो और लो फ्लेम पे हमें इसे कंटिन्यू चलाते हुए मेल्ट करना है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि गुड़ हमारा अभी मेल्ट होने लगा है। गुड़ में से हमें मिलता है ढेर सारा आयरन और मूंगफली में से हमें मिलता है बहुत सारा प्रोटीन। इस तरह की चिक्की बना के हम सर्दियों में खाएंगे तो कई बीमारियों से हम दूर रहेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसके अंदर बबल्स आने लगे हैं। अभी हम चेक करेंगे कि गुड़ की कंसिस्टेंसी परफेक्ट है कि नहीं है। इसके लिए मैं एक बाउल लूँगी और बाउल के अंदर मैंने पानी लिया है। अभी हम इसके अंदर गुड़ की कुछ बूंदें डालेंगे। उंगली से इसे इकट्ठा करते जाएंगे और इसकी कंसिस्टेंसी चेक करेंगे। गुड़ यहाँ पे बहुत ही सॉफ्ट लग रहा है, कांच की तरह और क्रिस्टल की तरह टूट नहीं रहा है, एकदम कड़क नहीं है। इसीलिए हम इसे एक से दो मिनट तक और पकाएंगे। गुड़ यहाँ पे कुक होता है तब तक एक प्लास्टिक की शीट लेंगे और इसके ऊपर घी लगा के ग्रीस कर लेंगे।
गुड़ की चिक्की बनने के बाद फटाफट सेट हो जाती है तो ये काम हमें पहले से ही करके रखना है। वैसे तो मूंगफली की चिक्की बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन मेन इम्पोर्टेंट काम है कि गुड़ की चाशनी बनाना। जो गुड़ की चाशनी में थोड़ी सी भी गड़बड़ हो गई तो चिक्की रबर जैसी हो जाती है और दांतों में चिपकती है और वैसी वाली चिक्की खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। इसीलिए आप गुड़ की कंसिस्टेंसी को एक एक मिनट के अंतर में ज़रूर चेक कीजिएगा। अभी आप देख सकते हो कि गुड़ का कलर भी थोड़ा थोड़ा चेंज होने लगा है, डार्क होने लगा है। हम फिर से गुड़ की कंसिस्टेंसी को चेक करते हैं। इसके लिए फिर से हम पानी के अंदर गुड़ को डालेंगे और उंगलियों की मदद से हम इसे इस तरह से इकट्ठा करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि गुड़ एकदम कड़क हो चुका है, एकदम क्रिस्टल की तरह और कांच की तरह टूट रहा है। इसका मतलब यही है कि गुड़ हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। अभी हम इसके अंदर भुनी हुई मूंगफली को डालेंगे और फटाफट से हम मिक्स करेंगे और गैस ऑफ कर लेंगे। और जो प्लास्टिक की शीट के ऊपर हमने घी से ग्रीस किया था, इसके ऊपर रखेंगे। सबसे पहले मैं गोल वाली चिक्की बनाऊंगी। इस तरह से हम इसे स्प्रेड करेंगे और यहाँ पे मैंने स्टील का चम्मच लिया है, इसके ऊपर मैंने घी लगा लिया है और इस तरह से हम इसे स्प्रेड करेंगे। आपको जितना पतला चाहिए इसके हिसाब से आप इसे इस तरह से स्प्रेड करते जाइए। अभी मैं इसके ऊपर पिस्ता की कतरन डालूंगी और चम्मच से हम इसे प्रेस करेंगे। आप इसे इससे भी ज़्यादा पतला करना चाहते हो तो बेलन से आप बेल के भी इसे पतला कर सकते हो। अभी हम एक डब्बा लेंगे और डब्बा की सहायता से हम इसे सर्कल शेप देंगे और इस तरह से हमें प्रेस करके इसे सर्कल शेप देना है। अभी हम इसके ऊपर का डब्बा हटा देंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से इसने सर्कल शेप ले लिया है। अभी हम इसका एक्स्ट्रा पार्ट निकाल देंगे। अभी मैं इसे किचन प्लेटफॉर्म पे ही सेट होने के लिए छोड़ दूंगी आधे घंटे के लिए। जो चिक्की का एक्स्ट्रा पार्ट निकला था इसे मैंने पैन के अंदर डाल दिया और गरम कर लिया। इसके बाद मैंने प्लास्टिक शीट के ऊपर फिर से डाल के चम्मच की सहायता से इसे मैंने स्प्रेड कर लिया है और इसके ऊपर घी से ग्रीस किया हुआ दूसरा प्लास्टिक का शीट मैंने डाला है। बेलन लेके अभी हम इसे पतला बेल देंगे। अभी मैं प्लास्टिक का शीट हटा लूँगी और नाइफ़ की मदद से हम इसके स्क्वायर शेप में निशान लगा देंगे। निशान लगाने के बाद किचन प्लेटफॉर्म के ऊपर ही हम इसे सेट करने के लिए छोड़ देंगे। कम से कम इसे आधे घंटे तक सेट करेंगे। ये अच्छे से सेट हो जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम इसके पीसेस बहुत ही आसानी से कर पा रहे हैं। इसका मतलब यही है कि हमारी चिक्की एकदम परफेक्ट बनी है। सुपर टेस्टी, क्रिस्पी और क्रंची मूंगफली की चिक्की बनके तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरी चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं तो रेड कलर से लिखे हुए सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक ज़रूर कीजिए और बाजू में दिए गए हुए बेल आइकन के ऊपर भी क्लिक कीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care and happy cooking.